नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news twenty four और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। क्या आपने कभी सोचा है कि जितने भी साधु संत होते हैं वो भगवा रंग के ही कपड़े क्यों पहनते हैं? और अक्सर ये भी देखा जाता है कि हमारे घर में जितने भी ग्रंथ रखे होते हैं उसे भगवा रंग के कपड़े से लपेट कर या फिर लाल रंग के कपड़े से लपेट कर रखा जाता है। और आपको ये भी बता दूं कि कई सारे ऐसे साधु संत भी होते हैं जो काला रंग का कपड़ा पहनते हैं। अब आखिर ऐसी कौन सी मान्यता होती है जो कि पुराने दिनों से ही, पुराने वर्षों से ही साधु संत लोग भगवा रंग के कपड़े पहनते हैं? तो आपको इस वीडियो में सब कुछ विस्तार से बताएंगे कि आखिर वो कौन सा कारण है जिसकी वजह से सभी साधु संतों के कपड़ों का कलर बदला हुआ है और काफी सारे जो साधु होते हैं वो भगवा रंग के ही कपड़े पहनते हैं। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। क्या आपको मालूम है कि सैकड़ों हजारों सालों से हिंदू साधु और सन्यासी भगवा रंग का वस्त्र ही धारण करते हैं, उनके वस्त्र सिले हुए नहीं होते। आखिर क्या सोचकर हिंदू साधुओं ने इस रंग को अपनाया, तो इसके बारे में क्या कहा जाता है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताते हैं। भारत में सैकड़ों हजारों सालों से भगवा ही साधु सन्यासियों का रंग होता है। वह इसी रंग का वस्त्र पहनते हैं और इसी रंग का टीका लगाते हैं और अपने पवित्र ग्रंथ भी वह भगवा रंग या लाल रंग के कपड़े में लपेट कर रखते हैं। ऐसा माना जाता है कि भगवा रंग अग्नि का प्रतीक होता है, लिहाजा इसे पवित्र और शुद्धता का प्रतीक रंग माना जाता है। केवल साधु संत ही क्यों, बल्कि मंदिर में इसी रंग का ज्यादा इस्तेमाल होता है। मंदिरों के ऊपरी हिस्से इसी रंग से रंगे होते हैं, तो महिला साधु भी इसी रंग के कपड़े धारण करती है। भगवा रंग को ऊर्जा और त्याग का प्रतीक चिन्ह रंग माना जाता है। ऐसा माना गया है कि भगवा रंग के कपड़े धारण करने से मन पर नियंत्रण रहता है, दिमाग शांत रहता है। हालांकि इसे लेकर अलग धर्मों की अलग फिलोसॉफी है। मसलन कुछ धर्म सफेद रंग को पवित्र मानते हैं तो कुछ हरे रंग को, लेकिन हिंदू धर्म हमेशा से भगवा रंग को ही पवित्र मानते आया है। वैसे भगवा रंग के पीछे एक पौराणिक कहानी भी है। दरअसल पुराने समय में साधु संत एक जगह से दूसरी जगह जब जाते थे तो अपने साथ अग्नि को साथ लेकर चलते थे। धीरे धीरे अग्नि के साथ साधु संत भगवा रंग का ध्वज लेकर चलने लगे। बाद में ये रंग उनके वस्त्रों में बदल गया। भगवा रंग या केसरिया रंग का हिंदू के साथ बौद्ध, जैन, सिख धर्मों में भी खास महत्व है। वेद, उपनिषद, पुराण, श्रुति सभी भगवान का यशोगान करते हैं। हिंदू नारियां भी सुहाग के प्रतीक के रूप में इसी रंग से अपनी मांग भरती है। कुल मिलाकर सिर्फ साधु ही नहीं, वैरागी, त्यागी, तपस्वी से लेकर गृहस्थ तक सभी भगवा वस्त्र धारण करते हैं।
कई बार केसरिया यानी भगवा रंग को ऑरेंज कलर यानी नारंगी जैसा मान लिया जाता है, लेकिन दोनों में अंतर है। नारंगी लाल और पीले रंग के बीच का एक रंग है, जबकि केसरिया नारंगी का एक रंग है जो पीले रंग की ओर अधिक झुकता है। केसर को अक्सर सुनहरे या पीले नारंगी रंग के रूप में वर्णित किया जाता है। केसरिया रंग मुख्य रूप से कैरोटीनाइड रसायन क्रोसिन के कारण होता है। मसाला केसर केसर क्रोकस धागे की नोक के रंग से प्राप्त होता है। इस रंग को नारंगी नाम सोलहवीं शताब्दी में दिया गया। इससे पहले इसे केसरिया या पीला लाल कहा जाता था। बौद्ध भिक्षु थेरवाद परंपरा में आमतौर पर भगवा वस्त्र पहनते हैं। वज्रयान बौद्ध भिक्षुओं मैरून रंग पहनते हैं। हिंदू धर्म में से बहुत से धर्म निकले हैं, इन्हीं में से एक है जैन धर्म। जैन धर्म में भी साधु और सन्यासी होते हैं। जैन साधुओं में दो प्रकार के होते हैं, दिगंबर और श्वेतांबर। दिगंबर साधु बिना कपड़ों के ही रहते हैं। इसका अर्थ है कि उन्होंने सभी भौतिक चीजों को त्याग दिया है। श्वेतांबर वो साधु होते हैं जो सफेद कपड़े पहनते हैं और मुंह पर भी सफेद कपड़ा बांधते हैं। काले कपड़े, खुली जटाएं, गले में रुद्राक्ष की माला और हाथ में नर कंकाल, ऐसे साधु खुद को तांत्रिक कहते हैं जो तंत्र मंत्र में माहिर होते हैं। वो दावा करते हैं कि उनके तंत्र से आप अपने मन का सब काम दूसरों से करवा सकते हैं। उनका यह भी दावा था कि उन्होंने बहुत सी बीमारियों का इलाज भी तंत्र मंत्र से किया है। बहुत से अघोरी साधु भी काले रंग के वस्त्र पहनते हैं। तो जैसा कि भगवा रंग का इस्तेमाल सभी लोग करते हैं, न कि सिर्फ साधु और संत। आपको बता दूं कि जो महिलाएं जिनकी शादी हो गई है वो अपने सुहाग के प्रतीक को भी भगवा रंग से ही अपना मांग भरती हैं। वहीं आपको ये भी बता दूं कि हम टीका भी अक्सर भगवा रंग का ही करते हैं। तो ये साफ तौर पर माना जा चुका है कि इसे सिर्फ साधु संत ही इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि सभी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे एक news twenty four. और बाकी आप कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी है। वहीं अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।